Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.6 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। A patient in a hospital is given soup daily in a cylindrical bowl of diameter 7 centimetre. मरीज को हॉस्पिटल के अंदर डेली सूप दिया जाता है। वो सूप दिया जाता है सिलेंड्रिकल बॉल में जिसका डायमीटर 7 सेंटीमीटर है। If the bowl is filled with soup to a height of 4 centimetre, अगर वो जो बॉल है, वो कटोरा है, वो सूप से 4 सेंटीमीटर हाइट तक भरा होता है, how much soup the hospital has to prepare daily to serve 250 patients. तो डेली की डेली 250 पेशेंट्स को सूप सर्व करने के लिए कितना सूप बनाना पड़ता है, कितने सूप की रिक्वायरमेंट होती है, ये आपको बताना है। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। देखिए, हमें सिलेंड्रिकल बॉल दे रखा है, इसमें सूप जो भरता है वो 4 सेंटीमीटर हाइट तक भरता है, इसका डायमीटर भी दे रखा है। अब जो नंबर ऑफ पेशेंट्स है ना, वो 250 है, तो एक दिन में कितना सूप बनाएगा हॉस्पिटल ये बताना है। तो simply volume of soup hospital has to prepare हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ बाउल इंटू 250, और बॉल में भी कितना हाइट लेना है, 4 सेंटीमीटर। तो ये लिख लेते हैं, volume of soup hospital has to prepare is equal to volume of bowl into 250। अब जो बाउल है, ये जो कटोरा है, ये आपका सिलेंड्रिकल शेप का है, तो सिलेंडर के वॉल्यूम का फॉर्मूला लगेगा pi r square height into 250। Pi की जगह 22 अपॉन सेवन लेना है और रेडियस यहाँ डायरेक्ट नहीं दे रखा, डायमीटर दे रखा है, तो डायमीटर का हाफ रेडियस होता है, तो रेडियस हो गया है यहाँ पे seven upon two into seven upon two. Height दे रखी है 4 सेंटीमीटर, ये हाइट उतनी हाइट है जितनी हाइट तक का जो सूप है वो भरा जाता है, तो हमें तो उतने से ही मतलब है ना, तो 4 सेंटीमीटर। और क्योंकि 250 पेशेंट्स है हॉस्पिटल में और ये एक दिन का खर्च है, तो 250 से मल्टीप्लाई करेंगे। सॉल्व करते हैं, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ पे टू टू ज़ा फोर हो गया और ये पूरा का पूरा 4 ऊपर से कट गया। अभी नीचे कोई वैल्यू नहीं बच रही है, ऊपर वैल्यूज बच रही है 22 इंटू में 7 इंटू में 250। इन तीनों वैल्यूज का जब आप प्रोडक्ट करेंगे तो ये वैल्यू आएगी 38500। वॉल्यूम चल रहा है सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर का क्यूब। तो ये तो आ गया है वॉल्यूम। अगर इसके लीटर्स बताने हो तो ध्यान रखें कि 1000 सेंटीमीटर क्यूब के अंदर 1 लीटर होता है। ये सेंटीमीटर वाला रिलेशन है। अगर आपका वॉल्यूम सेंटीमीटर में दे रखा हो ना, तो फिर 1000 सेंटीमीटर क्यूब के अंदर 1 लीटर होता है। इसी रिलेशन को हम यहां लगाएंगे तो लीटर्स भी पता चल जाएंगे कि कितना लीटर सूप बनाना होगा एक दिन में।
तो हमें दे रखा है वॉल्यूम, तो 38500 सेंटीमीटर क्यूब, इतना तो वॉल्यूम है। इसकी मल्टीप्लाई 1 लीटर पर 1000 सेंटीमीटर क्यूब से करेंगे, क्योंकि 1000 सेंटीमीटर क्यूब के अंदर 1 लीटर होता है। यहाँ सेंटीमीटर क्यूब से सेंटीमीटर क्यूब कट गया और ये 3 जीरो, इनमें से 2 जीरो ये वाले तो इस 2 जीरो से कट गए और ये 10 बच गया। 10 जब इसे डिवाइड करेगा तो 5 से एक स्टेप इधर पॉइंट लग जाएगा, तो 38.5 और ये लीटर आ गया। यही आपका आंसर है, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।